नमस्कार दोस्तों, aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं दो रंग का ये खूबसूरत सा डिज़ाइन लाई हूँ। इसके लिए मैंने इन दो कलर को लिया है। आप अपने पसंद के अनुसार कोई भी कलर ले सकते हैं। इसे बनाने के लिए हमें तीन के मल्टीपल फंदे चाहिए और दो फंदा एक्स्ट्रा। तो मैंने ग्यारह फंदा ले लिया है। तीन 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 और दोनों साइड में एच के लिए दो फंदा, टोटल ग्यारह फंदा ले लिया है और सामने की तरफ से बॉर्डर बना लिया है। रॉन्ग साइड में हम अपना दूसरा कलर अटैच करेंगे। तो मैंने दूसरा कलर अटैच कर लिया है और अब दूसरे कलर के ऊन से हम सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे। अब यहाँ पे हमको अगर अपने प्रोजेक्ट में फंदे बढ़ाने हों तो हम बढ़ा सकते हैं। इस डिज़ाइन को आप बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में, लेडीज़ प्रोजेक्ट में, गर्ल्स के प्रोजेक्ट में आप डालेंगे, बहुत अच्छा लगेगा। आप इसका डिज़ाइन से कार्डिगन बनाइए, टॉप बनाइए, फ्रॉक बनाइए, कुछ भी बनाइए, बहुत ही सुंदर लगेगा। तो हमने रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे बुन लिए। अब हम सामने की तरफ हैं और इस लाइन में हम डिज़ाइन डालेंगे, तो ध्यान से देखिएगा। पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे। अब ऊन हमारा दूसरी तरफ है। अब तीन फंदों को हम एक साथ लेंगे। ऊन हमारा दूसरी तरफ है और देखिए इस तरह आएगा तो ये जाली पड़ जाएगा। तो हम तीनों फंदों को एक साथ लेते हुए उल्टा बुन लेंगे। यहाँ पे हमने तीन का एक कर लिया और उसके पहले जाली डाल दिया। अब हम तीन फंदों को सीधा करेंगे, बुनेंगे। हम ऊन हमारा हमारी तरफ है, यानी ये ऐसे जाएगा तो ये जाली बन जाएगा। यहाँ पे हमने दो फंदों को घटाया था, तीन का एक किया था उल्टा बुनते हुए, दो फंदों को घटाया था और एक जाली इधर पड़ा, एक जाली इधर पड़ा, यानी तीन का हमारा तीन फंदा हो गया। अब अगले तीन फंदे हम सीधा बुनेंगे, एक, दो, तीन। अब हमारा ऊन देखिए पीछे की तरफ है और तीन फंदों को हम एक साथ लेंगे, एक, दो, तीन, और तीनों को एक साथ लेते हुए हम उल्टा बुन देंगे। ऊन हमारी इधर पीछे की तरफ है, यानी हम जब ऐसे बुनेंगे तो एक जाली पड़ जाएगा।
तो जाली देते हुए तीन फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे। यहाँ पे हमने तीन का एक कर लिया। अब ये लास्ट फंदा एज स्टिच है। यहाँ पे हमारे दो फंदे घटे थे, एक ये जाली यहाँ पे पड़ा तो एक फंदा यहाँ पे हो गया और दूसरा फंदा हम जाली देते हुए जब सीधा बुनेंगे तो ये देखिए दूसरा फंदा भी हमारा बैलेंस हो गया, यानी जितने फंदे थे वापस उतने फंदे हो गए। अब हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड में और अपने पहले कलर के ऊन से हम सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे। एक ही लाइन का ये डिज़ाइन है। रॉन्ग साइड में हम ऊन को चेंज करते जाएंगे। देखिए हमने अब यहाँ पे अपना पहला कलर लगाया और सभी फंदों को उल्टा बुन लिया। ये हमारा जाली और ये लास्ट फंदा एज स्टिच। और यहाँ पे हमारा पैटर्न थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। अब देखिए पहले फंदे को हम सीधा बुन लेंगे, फिर तीन फंदों को सीधा बुनेंगे, एक, दो और तीन, तो ये हो गए चार फंदे। अब हमारा ऊन दूसरी तरफ रहेगा और तीन फंदों को हम एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए तीन का एक करेंगे। ऊन हमारा दूसरी तरफ है, यानी जाली डालते हुए तीन का एक। अगले देखिए यहाँ पे हमने तीन का एक किया था, दोनों साइड में जाली है, तो अब इन तीन फंदों को हम सीधा बुनेंगे। यहाँ पे तीन का एक किया है, यानी यहाँ जाली डालते हुए तीन फंदों को हम सीधा बुनेंगे। एक, दो, तीन और लास्ट फंदा एज स्टिच है, इसे हम सीधा बुन लेंगे। अब हम दूसरे कलर के ऊन से सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे। चार फंदों का और एक ही लाइन का डिजाइन है। अगली लाइन में डिजाइन शिफ्ट हो जा रहा है। अब देखिए यहाँ पे डिजाइन शिफ्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे हमने देखिए चार फंदों को सीधा बुना था, तो पहला फंदा एज स्टिच है, इसे हम सीधा बुन लें या फिर स्लिप कर लें। अब देखिए यहाँ पे तीन फंदे सीधे हैं, तो इन तीनों को हम उल्टा बुनते हुए तीन का एक करेंगे और उसके पहले हम जाली दे लेंगे। तो जाली डालते हुए तीन फंदों को एक किया, उल्टा बुनते हुए तीन का एक किया। अब यहाँ देखिए, यहाँ पे हमने तीन का एक किया था और दोनों साइड में जाली डाला था, तो अब की हम इसे इन तीनों को सीधा बुनेंगे, लेकिन उसके पहले जाली डालते हुए, जाली डालते हुए तीन फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। यहाँ पे हमने तीन फंदों को सीधा बुना था, तो अब की हमारा डिज़ाइन यहाँ पे पड़ेगा और तीनों फंदों को उल्टा बुन लेंगे। उन दूसरी ओर है, यानी जाली डालते हुए उल्टा बुन लेंगे, तीन का एक कर लेंगे। अब यहाँ पे दो फंदे घट गए, एक जाली हमने यहाँ बना लिया, तो एक फंदा इधर बढ़ा और दूसरा फंदा देखिए ये सीधा फंदा है, लास्ट फंदा एज स्टिच, तो जाली देते हुए इसे सीधा बुन लेंगे। दोनों तरफ में हमारा जाली पड़ गया और ये डिज़ाइन फंदे हमारे बैलेंस हो गए। देखिए अब फिर रॉन्ग साइड में हम अपना कलर चेंज कर लेंगे। तो दो ही लाइन का डिज़ाइन है, बेसिकली ये एक ही लाइन का डिज़ाइन है। रॉन्ग साइड से हम अपना कलर चेंज करते रहेंगे। और देखिए पूरे स्वेटर में ऐसे छोटा-छोटा उभार आता जाएगा, जैसे बिंदी बिखरी पड़ी हो। देखिए सुंदर छोटा-छोटा ऐसे गोल गोल बनता जाएगा बिंदी की तरह, और ये बहुत ही सुंदर लगेगा। सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। तो फ्रेंड्स डिज़ाइन आपके सामने है, आशा है आपको पसंद आया होगा। तो यदि आपको मेरा ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। Thanks for watching.